Hello everyone, welcome to Lucky Education. और आज हम स्टार्ट करेंगे एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है Non Alignment Movement. बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, स्पेशली Political Science के जो स्टूडेंट हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है। और इसके अलावा जो भी लोग गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर रहे हैं वहाँ पर भी Non Alignment Movement बहुत ज़्यादा काम आता है, ठीक है। और इसको समझना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि ये हमारी हिस्ट्री से भी संबंधित है, पॉलिटी से भी संबंधित है, बहुत ज़्यादा काम की चीज़ है। तो शुरुआत करते हैं। जैसा कि आपको पता है हम बिना बैकग्राउंड के टॉपिक डिस्कस नहीं करते डायरेक्ट, तो इसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे है ही, आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लेना, मैं हट जाऊँगा यहाँ से पूरा की पूरा स्क्रीनशॉट, और इसको कॉपी में नोट डाउन कर लेना। मगर आपको समझना पड़ेगा कि NAM क्या है, Non Alignment Movement की ज़रूरत क्या पड़ी, क्यों NAM को अपनाया गया था, कब अपनाया गया था, क्या सिचुएशंस थी बैकग्राउंड में, उस सारी की सारी सिचुएशंस मैं आपको बताऊंगा। थोड़ी सी मैं कुछ इवेंट लिख देता हूँ, आप सबको पता है 1939 से 1945 के बीच में दुनिया में चल रहा था world war second. World war क्या हुआ था? सेकंड हुआ था। फिर आपको देखने को मिलेगा 1945 में हमारे एक ऑर्गेनाइजेशन बन जाता है जिसका नाम है यूनाइटेड नेशंस। कौन सा ऑर्गेनाइजेशन बन जाता है? यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन बन जाता है। सेकंड वर्ल्ड वॉर खत्म हो गया था, तो दुनिया में फिर ऐसा वॉर ना हो उससे प्रिवेंट करने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया था जिसका नाम था यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। अब इसके बाद आपको देखने को मिलेगा <clears throat> अच्छा, यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन का पर्पज ये था कि वर्ल्ड वॉर थ्री को प्रिवेंट किया जा सके, आप फ्यूचर में वर्ल्ड वॉर थ्री ना हो सके। मगर आप सोचो, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ था 1914 से 1918 के बीच में, उसके बाद भी एक कोशिश की गई थी एक ऑर्गेनाइजेशन बनाने की, और एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया भी गया था जिसका पर्पज था वर्ल्ड वॉर सेकंड को प्रिवेंट किया जा सके। आपको कमेंट करके बताना है उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम क्या था जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद बनाया गया था, जिसका पर्पज था कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर ना हो, दुनिया में ऐसी अशांति ना फैले। तो 1945 में यूएनओ बन गया। अब 1945 के बाद आपको देखने को मिलेगा कि पूरी की पूरी दुनिया में पावर जो है दो भागों में डिवाइड हो जाती है। वर्ल्ड में आपको देखने को मिलेगा दो ही पावरफुल देश देखने को मिलेंगे, एक तरफ था यूएसए और एक तरफ था यूएसएसआर। इसके बारे में NATO वाले वीडियो में समझाया, बिल्कुल कमेंट करके बताना है यूएसएसआर की फुल फॉर्म क्या है। तो दो देश हैं, इन दोनों देशों के बीच में हो जाता है Cold War स्टार्ट। क्या स्टार्ट हो जाता है? Cold War, जो कि 1945 से 1991 के बीच में चला था। ध्यान रखना, जब तक आपको Cold War समझ में नहीं आएगा तब तक नॉन अलाइनमेंट भी समझ में नहीं आएगा। तो मैंने अभी आपको बताया कि 1945 में क्या स्टार्ट हो जाता है, Cold War स्टार्ट हो जाता है। Cold War किस किस के बीच में स्टार्ट होता है? एक तरफ था यूएसए और दूसरी तरफ था यूएसएसआर, ठीक है। यूएसए कैसा कंट्री था? यूएसए कंट्री था कैपिटलिस्ट, जहां पर चीजें प्राइवेट के कंट्रोल में होती हैं। यूएसएसआर कैसा देश था? ये था आपका सोशलिस्ट या कम्युनिस्ट देश था। कैसा देश था? सोशलिस्ट या हम कह सकते हैं इसको कम्युनिस्ट देश था, जहां पर चीजें किसके कंट्रोल में होती हैं? गवर्नमेंट के कंट्रोल में होती हैं। तो 1945 जब सेकंड वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ तो दुनिया में दो ही ताकतवर देश बचते हैं, एक था आपका यूएसए और दूसरी तरफ था यूएसएसआर। या हम कह सकते हैं कि दुनिया कैसी हो जाती है, बाइपोलर हो जाती है। दुनिया कैसी हो जाती है, हम कह सकते हैं Cold War के दौरान दुनिया कैसी हो गई थी, बाइपोलर। बाइपोलर का मतलब जो है पूरी दुनिया में जो पावर है वो सिर्फ दो ही जगह पे कंसंट्रेटेड थी, एक था यूएसए और दूसरी तरफ था यूएसएसआर। अब क्या होता है सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान पर इन दोनों देशों में Cold War स्टार्ट हो गया। Cold War एक ऐसा वॉर होता है जिसमें डायरेक्टली आमने सामने नहीं लड़ते, मगर एक दूसरे को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं इनडायरेक्टली या उनके अलाइज के थ्रू। तो बहुत सारे देश आपको देखने को मिलेगा, कुछ कंट्री तो यूएसए के साथ मिल जाते हैं और कुछ कंट्री किसके साथ मिल जाते हैं, यूएसएसआर के साथ मिल भी जाते हैं। यूएसए का जो अलायंस था उसको बोला गया वेस्टर्न अलायंस। कौन सा अलायंस बोला गया? वेस्टर्न अलायंस बोला गया। और यूएसएसआर का जो अलायंस था उसको बोला गया ईस्टर्न अलायंस। कौन सा अलायंस बोला गया था? ईस्टर्न अलायंस। अब क्यों बोला गया भाई वेस्टर्न अलायंस? अगर दुनिया में आप देखो यूएसए किधर की साइड में पड़ता है, वेस्ट की साइड में, यूएसएसआर किधर की साइड में पड़ता है, ईस्ट की साइड में। तो जो कंट्री यूएसएसआर के साथ जुड़ गए थे उनको बोला गया ईस्टर्न अलायंस, जो कंट्री यूएसए के साथ जुड़ गए उनको बोला गया वेस्टर्न अलायंस। ये चीज़ आप ध्यान रखना, ठीक है। तो अब इस बीच में हुआ क्या? हुआ ये कि 1945 के बाद एक दौर देखने को मिलेगा। 1945 के बाद एक प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है जिसको हम बोलते हैं डीकोलोनाइजेशन। आप समझ पा रहे होंगे, डीकोलोनाइजेशन का दौर स्टार्ट हो जाता है। डीकोलोनाइजेशन का मतलब क्या है? पहले आपको पता होगा यूरोपियन कंट्रीज जिसमें आपके फ्रांस, ब्रिटेन, स्पेन, पुर्तगाल, हॉलैंड, ये क्या करते थे, कई देशों को अपना गुलाम बना रखा था इन्होंने, अपनी कॉलोनी बना रखा था। तो 1945 के बाद देखने को मिलेगा इन देशों में एक नेशनलिज्म की फीलिंग डेवलप होती है और ये देश आ, क्या है अपने यहाँ पे प्रोटेस्ट करते हैं और इन फॉरेन फॉरेन पावर्स को अपने यहाँ से भगाते हैं और आ इंडिपेंडेंस हो जाते हैं। तो डीकोलोनाइजेशन का मतलब है जो कॉलोनी बनी हुई थी उन कॉलोनियों ने अपनी सुपर पावर या जो पावर वहाँ पे रूल करती थी उनके खिलाफ क्या कर दिया, विद्रोह कर दिया और आज़ादी हासिल कर ली। इस प्रोसेस को बोला गया डीकोलोनाइजेशन। जैसे एग्जाम्पल के लिए भारत पहले अंग्रेजों का गुलाम हुआ करता था, तो डीकोलोनाइजेशन के दौरान भारत ने भी अंग्रेजों को भगा दिया और अपने आप को क्या कर लिया, इंडिपेंडेंट घोषित कर दिया। तो ऐसे करके आपको देखने को मिलेगा 1945 के बाद एक ऐसा दौर स्टार्ट हो जाता है, एक ऐसा प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है, एक के बाद एक कंट्री क्या होने लगते हैं, आज़ाद होने लगते हैं, इंडिपेंडेंट होने लगते हैं। इसी प्रोसेस को क्या बोला गया, डीकोलोनाइजेशन। मगर ध्यान रखना आज़ाद किससे हो रहे हैं, आज़ाद हो रहे हैं यूरोपियन पावर से, ठीक है। अब आज़ाद होने के बाद, अब देखो आज़ाद होने के बाद अब क्या देखने को मिलता है, आज़ाद होने के बाद देखने को मिलता है कि यार 1945 के बाद आज़ाद हुए, 1945 के बाद दुनिया में तो फिर एक लड़ाई स्टार्ट हो गई थी। कौन सी लड़ाई स्टार्ट हो गई थी? Cold War की लड़ाई स्टार्ट हो गई। अब भाई जो देश आज़ाद हुए थे वो गरीब देश थे। कैसे देश थे? गरीब देश थे। यूरोपियन पावर्स ने उनको पूरी तरह से कंगाल कर दिया था, एक्सप्लोइटेशन बहुत ज़्यादा किया था। अब वो जो गरीब देश थे, इंडिपेंडेंट जो देश थे, उनके पास ऑप्शन क्या था?
ऑप्शन ये था या तो यूएसए को ज्वाइन करें या यूएसएसआर को ज्वाइन करें। तो कई देश जिनकी विचारधारा यूएसए से मिलती थी उन्होंने तो किसको ज्वाइन कर लिया, यूएसए को ज्वाइन कर लिया। कई देश जिनकी विचारधारा किससे मिलती थी, यूएसएसआर से मिलती थी, उन्होंने यूएसएसआर को ज्वाइन कर लिया। या ऐसे समझ लो कई देशों को तो मतलब यूएसए ने डराया धमकाया कि आप हमें ज्वाइन करो, तो उन्होंने यूएसए को ज्वाइन कर लिया। यूएसएसआर ने जिनको डराया धमकाया उन्होंने यूएसएसआर को ज्वाइन कर लिया। मगर यहाँ पे जो देश आज़ाद हो रहे थे डीकोलोनाइजेशन के दौरान 1945 में जो देश 1945 के बाद जो देश एशिया के अफ्रीका के जो आज़ाद हो रहे थे, उनको डर ये था कि यार एक तो बहुत सालों से हम क्या रहे, बहुत सालों से गुलाम रहे। किसके गुलाम रहे? इन यूरोपियन पावर्स का। अगर हम आज़ाद होने के बाद दोबारा से इन कैंप को अगर हम ज्वाइन कर लेते हैं, हम यूएसए की तरफ चले जाते हैं, तो हमें फिर दोबारा से किसकी सुननी पड़ेगी, यूएसए की सुननी पड़ेगी। यूएसएसआर की तरफ जाते हैं तो किसकी सुननी पड़ेगी, यूएसएसआर की सुननी पड़ेगी। तो फिर आज़ाद होने का फ़ायदा ही क्या हुआ? समझना गहराई को, ये पॉइंट समझाना दो मिनट में समझा सकता हूँ, ये सारे पॉइंट तो आप नेट पर भी सर्च कर सकते हो। बनाने का पर्पज क्या था, ध्यान देना, NAM क्यों बनाया गया था, इसका मतलब समझने से पहले बैकग्राउंड आना आपका बहुत जरूरी है। तो 1945 के बाद जो कंट्रीज आज़ाद हो रहे थे उनके पास कौन कौन से ऑप्शन थे, या तो यूएसए को ज्वाइन करें या यूएसएसआर को ज्वाइन करें या किसी को भी ज्वाइन मत करो, आज़ाद रहो अपने आप। अगर यूएसए को ज्वाइन करते हैं तो किसकी सुननी पड़ेगी, यूएसए की सुननी पड़ेगी। यूएसएसआर को ज्वाइन करते हैं तो किसकी सुननी पड़ेगी, यूएसएसआर की सुननी पड़ेगी। यही यूएसएसआर 1991 में टूट जाता है, ध्यान रखना, 15 देशों में, जिसमें सबसे बड़ा देश निकल के आता है रशिया। तो जो देश आज़ाद हुए थे उनमें कई देशों ने ऐसा डिसाइड किया कि यार ना तो हम यूएसए की तरफ जाएंगे और ना ही यूएसएसआर की तरफ जाएंगे, हम तो एक अलग से ग्रुप बनाएंगे, हम एकदम इंडिपेंडेंट रहेंगे, हमारी फॉरेन पॉलिसी हम डिसाइड करेंगे, ना कि यूएसए और यूएसएसआर। ठीक है, तो यही चीज़ यहाँ पे आपको निकल के आएगी, non alignment movement. Non align का मतलब होता है, अलाइन का मतलब होता है किसी के साथ जुड़ना, अलाइन का मतलब क्या होता है, किसी के साथ जुड़ना। नॉन अलाइनमेंट का मतलब क्या है, किसी के साथ नहीं जुड़ना। तो किसके लिए कहा गया ये, तो ध्यान देना, जो देश आज़ाद हो रहे थे 1945 के बाद, उन्होंने डिसाइड किया कि हम किसी के साथ भी अलाइन नहीं होंगे, ना तो हम यूएसए की तरफ जाएंगे और ना ही यूएसएसआर की तरफ जाएंगे, हम तो अलग रहेंगे, हमारी पॉलिसी इंडिपेंडेंट रहेगी, we will follow the independent foreign policy as per our national interest. तो अपने नेशनल इंटरेस्ट के हिसाब से वो अपनी फॉरेन पॉलिसी को क्या करेंगे, फॉलो करेंगे। तो यहीं से शुरू होती है Non Alignment Movement की। आई होप आपको मतलब जो बैकग्राउंड है वो समझ में आ गया होगा। फिर एक बार दोबारा से सुनना, बिल्कुल अच्छी तरह समझ में आ जाएगा, मजा आएगा इसको सुनने में, चिंता मत करो। तो बेटा ध्यान देना, यहाँ पे समझो नॉन अलाइनमेंट जो मूवमेंट है, अब इसके फाउंडिंग फादर्स की बात करें कि यार इसको फाउंड किसने किया था, कौन थे इसके फाउंडिंग फादर्स, तो आपको गर्व होगा कि फाउंडिंग फादर्स में हमारे इंडिया के कौन थे, पंडित जवाहरलाल नेहरू, बहुत शीर्ष नेता थे फाउंडिंग फादर्स, NAM को बनाने वाले। पहली बात तो NAM समझ में आ गया, NAM एक ऐसी पॉलिसी है, एक ऐसा मूवमेंट है जो जो भी देश इसको फॉलो कर रहे हैं उन्होंने डिसाइड कर लिया ना तो हम यूएसए की तरफ जाएंगे ना ही यूएसएसआर की तरफ जाएंगे, हम तो भाई आज़ाद रहेंगे, इंडिपेंडेंट रहेंगे। तो इसके फाउंडिंग फादर्स में पांच देश आते हैं, ध्यान रखना। पंडित जवाहरलाल नेहरू भारत के, दूसरे हैं सुकार्नो इंडोनेशिया के, तीसरे हैं वामे क्रूमा, ये कहाँ के हैं? घाना के हैं। घाना, घाना आपको पता होगा एक देश है, अफ्रीका में आता है। और जोसेफ ब्रोज टीटो ये युगोस्लाविया के हैं। युगोस्लाविया आज की डेट में नहीं रहा, ये इसका डिसइंटीग्रेशन हो गया 1991 में। डिसइंटीग्रेशन का मतलब होता है टूट गया। और इजिप्ट से थे गमल अब्देल नासिर। ध्यान रखना पांच देश थे फाउंडिंग फादर। किसके फाउंडिंग फादर? NAM के। NAM कब बना था? सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद। और NAM कब बना था? Cold War के दौरान। एग्जैक्ट NAM कब बना था? एग्जैक्ट अगर डेट आपको या पूछ ली जाए कि NAM कब फाउंड हुआ था, तो NAM फाउंड हुआ था 1 सितंबर 1961। कहाँ पर फाउंड हुआ था? बेलग्राड, युगोस्लाविया। बेलग्राड में समिट हुई थी, फर्स्ट समिट। देखो समिट का मतलब क्या होता है, जितने भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन होती हैं इनकी मीटिंग होती रहती है एक साल में, दो साल में, तीन साल में। तो इनके जो लीडर्स की जो मीटिंग होती है उसको हम क्या बोलते हैं? समिट बोलते हैं। तो NAM की जो फर्स्ट समिट हुई थी, पहली वाली जो समिट हुई थी, ये 1961 में हुई थी। किस जगह पर हुई थी? बेलग्राड में। बेलग्राड कहाँ पे पड़ता है? युगोस्लाविया में। मैंने बता दिया आज की डेट में वर्ल्ड के मैप में आपको युगोस्लाविया नहीं दिखेगा, ये खुद भी टूट चुका है। और इसमें 25 देशों ने भाग लिया था। इनिशियली आपको देखने को मिलेगा पहली जो मीटिंग हुई थी फर्स्ट समिट में 25 देशों ने भाग लिया था। किसकी समिट? Non alignment movement. इसकी लेटेस्ट समिट कब हुई है? तो लेटेस्ट समिट हुई है इसकी 18वीं समिट, एटीन्थ समिट। कहाँ पर हुई? एटीन्थ समिट हुई है इसकी बाकू, एजरबाइजान। एजरबाइजान एक देश है, आर्मीनिया एजरबाइजान आपको देखने को मिलेंगे। और आपको बिल्कुल एग्जैक्ट अगर मैं पोजीशन बताऊँ तो इनकी पोजीशन आपको देखने को मिलेगी ईरान के ऊपर। आप देखना वर्ल्ड के मैप में ईरान के ऊपर आप देखोगे तो वहाँ पर अजरबैजान, एजरबाइजान और आर्मीनिया देखेंगे। तो इसकी एटीन्थ समिट कहाँ पे हुई है? बाकू, एजरबाइजान में। बाकू ध्यान रखना एजरबाइजान की कैपिटल है। इसको 120 मेंबर्स ने अटेंड किया था और 17 ऑब्जर्वर्स, कुछ देश होते हैं ऑब्जर्वर्स, उन्होंने भी इसको क्या किया था? अटेंड किया था। आप पूछोगे सर आप NAM NAM की मीटिंग इंडिया में नहीं हुई? यस, इंडिया में हुई थी सेवन्थ समिट। कब हुई थी? 1983 में। तो ये बात होगी समिट्स की। फाउंडिंग फादर हमने देख लिए, पांच फाउंडिंग फादर हैं। दोबारा मैं बता देता हूँ, इंडिया से कौन है? पंडित जवाहरलाल नेहरू। और इंडोनेशिया, इंडोनेशिया आपको पता एशिया में पड़ता है, उसके कौन है? सुकार्नो। घाना अफ्रीका में पड़ता है, कौन है? वामे नुरुकमा क्रूमा के लोग। और युगोस्लाविया जो यूरोप में पड़ता है उसका है जोसेफ ब्रोज टीटो, अब नहीं है युगोस्लाविया, ये भी ध्यान रखना। और इजिप्ट जो कि अफ्रीका में पड़ता है वहाँ के कौन थे? गमल अब्देल नासिर। ये पांच हैं फाउंडिंग फादर्स किसके? NAM के, ठीक है। अच्छा भाई, अब इसके बाद मैंने बताया था NAM का आइडिया। अच्छा आप कहोगे कि NAM का आइडिया कब आया? तो 1955 में एक कॉन्फ्रेंस हुई थी बांडुंग। कहाँ पर हुई थी ये कॉन्फ्रेंस? ये हुई थी इंडोनेशिया, ध्यान रखना 1955 में एक कॉन्फ्रेंस हुई थी, एक मीटिंग हुई थी। किसकी मीटिंग हुई थी? अफ्रीका और एशिया, मैंने अभी बताया था। 1945 के बाद एक दौर स्टार्ट हुआ था जिसको मैंने नाम दिया डी कॉलोनाइजेशन का दौर। डी कॉलोनाइजेशन के दौरान बहुत सारे कंट्रीज इंडिपेंडेंट होने लगते हैं अपनी कॉलोनियल पावर से। तब जब ये कंट्री इंडिपेंडेंट हो रहे थे, इन कंट्रीज में ज़्यादा संख्या थी एशिया की और अफ्रीका की। ज़्यादातर अंग्रेजों ने गुलाम जो बनाया था वो तीन प्रकार के देशों को बनाया था। एक तो Latin American countries, Latin America मतलब साउथ अमेरिका और सेंट्रल अमेरिका के जो देश हैं उनको लैटिन अमेरिकन कंट्री बोलते हैं, जो कि गरीब है उनको गुलाम बनाया। दूसरा अफ्रीका के देशों को गुलाम बनाया, तीसरा एशिया के देशों को गुलाम बनाया। तो अफ्रीका और एशिया के देश जो थे इंडिपेंडेंट हुए थे, उन्होंने मिलकर एक मीटिंग रखी। मीटिंग कहाँ पे रखी थी? ये बांडुंग नाम की जगह पर रखी थी, जो कि इंडोनेशिया में। इसी कॉन्फ्रेंस का नाम दिया गया नाइनटीन फिफ्टी, मतलब बांडुंग कॉन्फ्रेंस, जो कि 1955 में हुई थी। यहीं पर फोकस किया गया था कि एशिया और अफ्रीका के देशों को क्या होना पड़ेगा, यूनाइट होना पड़ेगा और एक रहकर हम अपने क्या कर सकते हैं, डेवलपमेंट कर सकते हैं, हमें किसी के साथ अलाइन होने की ज़रूरत नहीं है। तो आप कह सकते हो कि जो Non Alignment Movement है, इसका जो आइडिया है, इसका जो ओरिजिन है, इसका ओरिजिन या आइडिया कहाँ पर आया था? इसका आइडिया आया था बांडुंग कॉन्फ्रेंस में। फॉर्मली लॉन्च कब किया गया था NAM को? NAM को लॉन्च किया गया था 1 सितंबर 1961 को। आज की डेट में देखो, NAM जब बना था, जब पहली इसकी मीटिंग हुई थी, फर्स्ट समिट हुई थी, तो उसमें 25 मेंबर थे, 25 मेंबर स्टेट हुआ करते थे। आज की डेट में कितने मेंबर हैं? 120। तो आपको एक और चीज़ मैं बताता हूँ बड़ी इंटरेस्टिंग, NAM जो है सेकंड लार्जेस्ट ऑर्गेनाइजेशन है। कैसा ऑर्गेनाइजेशन है? सेकंड लार्जेस्ट ऑर्गेनाइजेशन है। देखो पूरी दुनिया में जो सबसे बड़ा जो ऑर्गेनाइजेशन है उसका नाम है यूएनओ। कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है? यूएनओ ऑर्गेनाइजेशन है। मैं यहाँ पे ब्रैकेट में लिख देता हूँ, यूएनओ जो है सबसे बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है, जिसमें 193 मेंबर्स हैं। कितने मेंबर्स हैं? 193 मेंबर्स हैं यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन में। यूएनओ के बाद दुनिया में सबसे बड़ा जो ऑर्गेनाइजेशन है वो कौन है? NAM. तो ये भी अपने आप में पावर है भाई साहब, दुनिया में सबसे बड़ा ऑर्गेनाइजेशन ने वो है जो यूएनओ, उसके बाद कौन आता है? NAM आता है। अब आप कहोगे 120 में कहाँ कहाँ से कितने कितने, तो 120 में से 53 कंट्री तो आते हैं अफ्रीका से। सोचो अफ्रीका में 55 कंट्रीज के समथिंग कंट्रीज हैं लगभग लगभग। उन 55 में से 53 कंट्री जो अफ्रीका के हैं वो सारे के सारे किसका मेंबर है? NAM का मेंबर है। तो किसको छोड़कर बचे कौन कौन से देश? तो साउथ सूडान, अफ्रीका में कंट्री है साउथ सूडान, और दूसरा है वेस्टर्न सहारा। तो साउथ सूडान और वेस्टर्न सहारा को छोड़ दो तो 53 कंट्री जो है अफ्रीका के, किसका पार्ट है? NAM का पार्ट है। एशिया के कितने देश हैं? 39 देश एशिया के हैं। 26 कंट्री कहाँ के हैं? लैटिन अमेरिका और कैरेबियन कंट्रीज। मैंने बताया था साउथ अमेरिका और लैटिन अमेरिका के जो देश हैं, साउथ अमेरिका और कैरेबियन कंट्री जो हैं, सेंट्रल अमेरिकन कंट्री जो हैं, उनको जोड़ दो तो उसको हम क्या कहते हैं? लैटिन अमेरिकन। ठीक है, तो ये कितने देश हैं? 26। और दो देश हैं यूरोपियन, अजरबैजान और बेलारूस। ये जो दो देश हैं ये भी किसका पार्ट है? NAM का पार्ट है। तो ध्यान रखना, NAM के आज की डेट में 120 मेंबर हैं, जहाँ पे 53 अफ्रीका से हैं, 39 एशिया से हैं, 26 लैटिन अमेरिका और कैरेबियन से हैं, और दो देश कहाँ से हैं? यूरोप से। NAM जब बना था जब कितने कंट्री थे? 25 देश इसमें हुआ करते थे, ये चीज़ भी ध्यान रखना। अब हम बात करते हैं फाइनली गोल्स।
गोल क्या है भाई इसके, NAM के लक्ष्य क्या है? देखो इनिशियल जो NAM बनाया गया था वो चीज़ इंपॉर्टेंट है। इनिशियली NAM को जो बनाया गया था इसका पर्पज यही था कि दुनिया में जो लड़ाई चल रही थी ना, Cold War जो चल रहा था, Cold War बहुत इंपॉर्टेंट है। आप सोचो कब से कब तक चला था Cold War, 1945 से 1991 के बीच में Cold War चला था। दो पावर्स के बीच में, सुपर पावर्स हम कहेंगे, दो सुपर पावर्स के बीच में लड़ाई हो रही थी, यूएसए और यूएसएसआर। तो उस दौरान NAM कंट्रीज का जो गोल था, NAM ने डिसाइड किया था ना तो हम यूएसए की तरफ जाएंगे ना ही यूएसएसआर की तरफ जाएंगे, हम तो भाई इंडिपेंडेंट रहेंगे। तो ये था इनिशियल पर्पज, किसी के साथ भी अलाइन ना होना। फिर भी इसके जो गोल्स हैं उसको डिटेल्स में बताया गया था। एक हवाना डिक्लेरेशन हुई, हवाना डिक्लेरेशन 1979, यहाँ पर NAM के गोल्स डिफाइन किए गए। क्या क्या गोल थे? नंबर एक, NAM कंट्री जो है ये प्रोटेक्ट करेंगे अपनी नेशनल इंडिपेंडेंस को, सॉवरेंटी को, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को और सिक्योरिटी। देखो सबसे बड़ा गोल क्या है, मैंने बताया था जो 1945 45 के बाद जो डीकोलोनाइजेशन का दौर स्टार्ट हुआ था, तो उसके बाद बहुत सारे कंट्रीज क्या होने लगे, इंडिपेंडेंट होने लगे अपनी कॉलोनियल पावर से। तो इनका पर्पज ये था कि जो आज़ादी मिली है ना ये बड़े लंबे समय के बाद, इस आज़ादी को बनाए रखना, ये आज़ादी दोबारा छिन ना जाए, नेशनल इंडिपेंडेंस जो बड़ी मुश्किल से आज़ादी मिली है उसको प्रोटेक्ट करके रखना, इसको नहीं खोना है, दोबारा से गुलाम नहीं बनना है। सॉवरेंटी, सॉवरेंटी का मतलब है अपने देश में क्या करना है, अपने देश में लॉ कैसे बनाने वो हम बनाएंगे, कोई दूसरा नहीं बनाएगा। सॉवरेंटी का मतलब होता है जैसे अपना घर है, घर में किसकी चलेगी, हमारी चलेगी, किसी दूसरे की नहीं चलेगी। हमारे देश में लॉ कौन बनाएगा, हमारी सरकार बनाएगी, वो होती है सॉवरेंटी, ना कि दूसरी सरकार। तो अपनी सॉवरेंटी को मेंटेन करके रखना, अपने देश को अपने अकॉर्डिंग चलाना, पूरी इंडिपेंडेंस, अपने देश को चलाने की पूरी आज़ादी, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी, जितनी भी अपनी टेरिटरी है उसको मेंटेन करके रखना। हालांकि हमारी टेरिटरी आपको पता है 1962 में चाइना ने छीन ली थी, है ना, हम नहीं कर पाए सुरक्षा। सिक्योरिटी, अपने देश की बॉर्डर्स की सिक्योरिटी करना, अपने लोगों की सिक्योरिटी करना, तो ये था एक प्रोटेक्ट करने वाला गोल। दूसरा है लड़ाई लड़ना, किसके अगेंस्ट, कुछ चीज़ों के खिलाफ NAM ने अपनी आवाज़ उठाई, अपनी वॉइस उठाई। किस चीज़ के खिलाफ? नंबर एक, इंपीरियलिज्म। इंपीरियलिज्म क्या होता है आप सबको पता है। इंपीरियलिज्म को बोलते हैं साम्राज्यवादी नीति। साम्राज्यवादी नीति का मतलब क्या है, कोई भी देश जब अपनी टेरिटरी को ऐसे बढ़ाता चला जाता है, पैसे आपने देखा होगा पहले जो राजा महाराजा हुआ करते थे, एक देश दूसरे देश पर अटैक कर रहा उसकी टेरिटरी छीन ली, फिर तीसरे पर अटैक कर रहा उसकी टेरिटरी छीन ली, तो अपने टेरिटरी को बढ़ाते हुए चले जाना, इसको हम क्या बोलते हैं, इंपीरियलिज्म। तो NAM कंट्री जो हैं वो इसका विरोध करेंगे। किसका विरोध करेंगे? इंपीरियलिज्म वाली पॉलिसी का। अंग्रेजों ने यही पॉलिसी तो फॉलो की थी, तभी तो देशों को क्या बनाया, गुलाम बनाया, तो इसका विरोध करेंगे। दूसरा कॉलोनियलिज्म। कॉलोनियलिज्म समझते हो, अंग्रेजों ने भारत को क्या बना लिया, अपनी कॉलोनी बना बना लिया था। कॉलोनी बना के फिर उसका यूज करने लगे, यहाँ पे रॉ मटेरियल को यूज करने लगे, यहाँ की मैन पावर को यूज करने लगे, यहाँ के रिसोर्सेज को यूज करने लगे, पूरा देश गुलाम बना लिया है। तो इसका भी क्या करना है, विरोध करना। जो देश गुलाम बनते जा रहे थे उसका क्या करना है, विरोध करना है। नियो कॉलोनियलिज्म, आज के देश में नया कॉलोनियलिज्म का तरीका है। अब ये जो बड़े बड़े कंट्रीज हैं ये उसमें फिजिकली किसी देश में जाके कंट्रोल नहीं करते, अब ये कुछ अलग तरीके से कंट्रोल करते हैं। जैसे आपने चाइना का केस देखा होगा, चाइना क्या करता है, कई सारे देशों को लोन दे रहा है और लोन दे के उसको फंसा लेता है, डेट, कर्जा देना, कर्जा दे दे के उसको फंसा लेता है, जिसको हम बोलते हैं डेट ट्रैप। तो श्रीलंका फंस चुका है, पाकिस्तान फंस चुका है, अफ्रीका के कई कंट्रीज हैं फंस चुके हैं। किसके कर्जे के जाल में फंस चुके हैं? चाइना के कर्जे के जाल में फंस चुके हैं और वो चाइना के कंट्रोल में आ चुके हैं। तो इसको हम बोलते हैं न्यू कॉलोनियलिज्म, इसका भी विरोध करना। रेसिज्म, अफ्रीका में आपको पता है ब्लैक और व्हाइट के बीच में बहुत ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन होता था, उस पॉलिसी को बोलते थे रेसिज्म, या फिर हम बोलेंगे अपार्थाइड की पॉलिसी, स्किन के कलर के आधार पर भेदभाव होता था। तो इसका भी कौन विरोध करेगा? इसका भी NAM कंट्रीज जो हैं विरोध करेंगे। अब मैं एक क्वेश्चन दे रहा हूँ आपको, अफ्रीका में जो रेस रेसिज्म के खिलाफ जो आवाज़ उठाई थी किस लीडर ने उठाई, उसका नाम बताना है, ठीक है। और साथ ही साथ में एक क्वेश्चन और आपको बताना है कि अब साउथ अफ्रीका, सॉरी अफ्रीका नहीं, अब साउथ अफ्रीका में ये पॉलिसी फॉलो की गई थी, अपार्थाइड की पॉलिसी ब्रिटिशर्स के द्वारा, इसके खिलाफ किसने आवाज़ उठाई वो क्वेश्चन आपको कमेंट करके बताना है। प्लस साउथ अफ्रीका को आज़ादी कब मिली ये भी आपको कमेंट करके बताना है। तो ये हो जाएंगे NAM के गोल्स। अब एक चीज़ और लास्ट में निकल के आती है कि यार NAM का रिलेवेंस क्या है। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि भाई इसका रिलेवेंस क्या है। अब रिलेवेंस की मतलब क्या है? रिलेवेंस का मतलब होता है इसका इंपॉर्टेंस। रिलेवेंस का मतलब क्या होता है? इंपॉर्टेंस। अब देखो इंपॉर्टेंस की बात क्यों की जा रही है, इस टॉपिक को पूरा ही कवर कर लेते हैं। भाई NAM बनाया गया था आपका 1961 में। NAM बनाने का पर्पज़ क्या था कि जो Cold War चल रहा था यूएसए और यूएसएसआर के बीच में, इस Cold War के दौरान हमें किसी भी कंट्री के साथ नहीं जाना है, ना तो यूएसए के साथ जाना ना ही यूएसएसआर के साथ जाना है। मगर आपको देखने को मिलेगा 1991 में ये Cold War क्या हो जाता है, खत्म। 1991 में Cold War खत्म हो जाता है। क्यों खत्म हो जाता है? यूएसएसआर जो है डिसइंटीग्रेट डिसइंटीग्रेट हो जाता है, टूट जाता है। यूएसएसआर बहुत पंद्रह देशों में टूट जाता है। तो Cold War खत्म, Cold War खत्म हो गया तो NAM का भी पर्पज़ खत्म। तो 1991 में ऐसा मतलब लोग कहने लगे कि यार जो NAM जिस पर्पज़ के लिए बनाया गया था वो पर्पज़ तो खत्म हो गया, तो अब NAM का तो कोई मतलब ही नहीं है। मगर नहीं, NAM का अभी भी बहुत ज़्यादा मतलब है। क्यों मतलब है? 1991 के बाद तो NAM और ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? पहली बात, 1991 के बाद आपको देखने को मिलेगा दुनिया में सिर्फ एक ही पावर रहेगी जिसको जिसका नाम है यूएसए। पूरी दुनिया में एक ही पावर का दबदबा था, हेजेमनी थी, जिसका नाम था यूएसए। अब सोचो अगर यहाँ पे क्या है, आज की डेट में 120 देश हैं, अगर 120 देश एक साथ रहेंगे ना तो ये अपनी आवाज़ मजबूती से उठा सकते हैं, इन पर कोई मतलब अत्याचार नहीं कर सकता, इन पर कोई ज़बरदस्ती नहीं कर सकता। और आपको देखने को मिलेगा NAM में जो ज़्यादातर कंट्रीज है ना वो गरीब देश हैं। स्पेशली अगर पूरा वर्ल्ड का अगर मैप देखोगे, जैसे ये पूरी दुनिया है तो इसको अगर ऐसे डिवाइड कर दो नॉर्थ और साउथ, आपको देखने को मिलेगा साउथ वाले देश हैं ना वो गरीब देश हैं, नॉर्थ वाले देश हैं वो अमीर देश हैं। और NAM कंट्री जो है ना इसमें ज़्यादातर कौन से देश हैं, साउथ के देश हैं। पूरी दुनिया में साउथ में जो देश आते हैं ज़्यादातर किसका पार्ट है, NAM का पार्ट है। और वो डेवलपिंग कंट्रीज हैं, इन कंट्रीज को बोलते हैं थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज। ध्यान रखना, third world countries, developing countries जो हैं वो किसका पार्ट है, NAM का पार्ट है। तो इन थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज की आवाज़ उठाने का एक प्लेटफॉर्म जो है वो क्या बन जाएगा, NAM बन जाएगा। तो NAM आज भी इंपॉर्टेंट है। पूरी दुनिया में डेवलप्ड कंट्रीज के के खिलाफ जो मतलब किया जा रहा है, डेवलप्ड डेवलपिंग कंट्रीज के खिलाफ जो डेवलप्ड कंट्री जो मतलब षड्यंत्र कर रहे हैं, इनको शोषण करने की कोशिश कर रहे हैं, उनके खिलाफ NAM क्या कर सकता है, आवाज़ उठा सकता है। पूरी दुनिया में आज की डेट में जो भी ग्लोबल इश्यूज हैं, कैसे issues, global issues, global issues का मतलब क्या है, जैसे क्लाइमेट चेंज हो गया, टेररिज्म हो गया, इनके खिलाफ कौन आवाज़ उठा सकता है, NAM आवाज़ उठा सकता है। डेवलपिंग कंट्रीज में डेवलपमेंट करना है, विकास करना है, तो ये मिलके एक दूसरे का सपोर्ट कर सकते हैं, एक दूसरे की हेल्प कर सकते हैं। साथ ही साथ में आपको देखने को मिलेगा NAM कंट्रीज में इंडिया क्या रहा है, हमारा लीडर रहा है, शुरू से ही क्या रहा है, लीडर रहा है। तो यहाँ पर इंडिया को मतलब लीडरशिप करने का मौका मिलता है और साथ ही साथ में इंडिया जो है इसके दम पर यूएनएससी में भी, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में भी परमानेंट सीट की क्या कर सकता है, डिमांड डिमांड कर सकता है। NAM जो है आपको देखने को मिलेगा मल्टी, एक आपको मतलब मल्टी मतलब मल्टीपोलर वर्ल्ड स्टेब्लिश करने में हेल्प करता है। मल्टीपोलर का मतलब क्या है, अगर दुनिया में एक जगह पे पावर है, जैसे आपको देखने को मिलेगा 1991 के बाद पूरी दुनिया में एक ही शक्तिशाली देश बचा था जो था यूएसए। तो ऐसे देश दुनिया में जब पूरी जब पावर जब एक ही देश के पास हो या एक ही जगह पे पावर कॉन्सेंट्रेटेड हो जाए, इसको हम बोलते हैं Unipolar वर्ल्ड। 1945 के टाइम पर दुनिया थी बाईपोलर। क्यों? तो दुनिया में पावर दो जगह पे कॉन्सेंट्रेटेड थी, यूएसए और यूएसएसआर के बीच में। मगर 1991 के बाद आपको देखने को मिलेगा अगर यूएसए के खिलाफ कोई अगर नहीं खड़ा हुआ तो दुनिया में किसकी चलेगी, सिर्फ यूएसए की। तो NAM एक मल्टीपोलर वर्ल्ड स्टेब्लिश करने में हेल्प करता है। क्यों? एक तरफ यूएसए, यहाँ पर NAM हो गया। ऐसे ही आपको देखने को मिलेगा 1991 के बाद बहुत सारे कंट्रीज क्या होने लगते हैं, राइज होने लगते हैं, उनकी पावर बढ़ने लगती है और वर्ल्ड कैसा होने लग जाता है, मल्टीपोलर वर्ल्ड। एग्जैक्ट 1991 के बाद तो कुछ सालों तक तो यूएसए का दबदबा रहा, मगर अब आपको देखने को मिलेगा बहुत सारी पावर्स निकल निकल के आ गई, जैसे चाइना का राइज हुआ है, है? आ, एशिया में आपको देखने को मिलेगा आसियान ग्रुप बन चुका है, यूरोप में एक ग्रुप बन चुका है यूरोपियन यूनियन। ऐसे ही NAM भी एक अपने आप में ग्रुप है और आपको पता है सेकंड लार्जेस्ट ग्रुप है। तो ये क्या कर सकता है, जो डेवलप्ड डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनकी आवाज़ उठा सकता है, उनकी आवाज़ को मतलब वर्ल्ड स्टेज पर रख सकता है, उनको मतलब इंटरनेशनल इश्यूज पर बोलने का मौका प्रोवाइड कर सकता है, एक स्टेज प्रोवाइड करता है, एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है डेवलपिंग कंट्रीज के लिए कौन, NAM. तो हम ये नहीं कह सकते कि 1991 के बाद NAM का कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। यस, NAM का इंपॉर्टेंस है और स्पेशली NAM किसके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, डेवलपिंग कंट्रीज के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। प्लस इंडिया को यहाँ पर लीडरशिप करने का क्या मिलता है, मौका मिलता है, लीडरशिप दिखाने का मौका मिलता है। तो कुल मिला के हम मैं इसको सम करता हूँ, पूरे को मतलब समरी निकालते हैं। तो Non Alignment Movement एक ऐसी पॉलिसी है जिसको हमारे इंडिया ने फॉलो किया, एज वेल एज जो भी कंट्रीज NAM का मेंबर थे उसने फॉलो किया था। क्या पॉलिसी थी? सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद पूरी दुनिया में आपको देखने को मिलेगा पावर जो है दो ही जगह पर कॉन्सेंट्रेटेड हो चुकी थी, एक तरफ था यूएसए और दूसरी तरफ था यूएसएसआर। तो इस Cold War के दौरान जो डेवलप जो नए नए इंडिपेंडेंस इंडिपेंडेंट कंट्री थे, जो नए नए देश आज़ाद हो रहे थे एशिया के, अफ्रीका के, अपनी कॉलोनियल पावर से जो आज़ाद हो रहे थे, उनके पास एक ऑप्शन था कि ना तो वो यूएसए को ज्वाइन करें और ना ही यूएसएसआर को ज्वाइन करें, किसको ज्वाइन कर लें, NAM को ज्वाइन कर लें और अपनी इंडिपेंडेंट पॉलिसी फॉलो करें। तो ये जो इंडिपेंडेंट पॉलिसी फॉलो की गई थी डेवलप इंडिपेंडेंट कंट्रीज के द्वारा, उसी को हमने क्या बोला, नॉन अलाइनमेंट की पॉलिसी। ना तो हम यूएसए के साथ अलाइन होंगे, ना ही यूएसएसआर के साथ अलाइन होंगे। तो यही है हमारा NAM. और इसको मतलब रिलेवेंस की बात कब से की जाने लगी, जब Cold War खत्म हो गया 1991 में, तब इसके रिलेवेंस की बात उठी थी। मगर इसका रिलेवेंस है, मैंने अभी बता दिया, बहुत सारे पॉइंट डिस्कस किए। बाकी इसकी फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है, कब बना, फर्स्ट समिट कब हुई, सारी की सारी यहाँ पे है। आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हो। स्क्रीनशॉट लेने के अलावा इसको आप अपनी नोटबुक में नोट कर सकते हो और कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हो। ऐसे ही हम Political Science के इंपॉर्टेंट टॉपिक यहाँ पर डिस्कस करते रहेंगे ताकि आपकी Political Science में ग्रिप अच्छी बनी रहे। सो आई होप ये टॉपिक आपको अच्छी तरह समझ में आया होगा। Thank you, thank you so much. जय हिंद, जय भारत।